हेलो दोस्तों कैसे हो आप लोग एक फार फिर से स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल जी विगनर्स पर तो आज की वीडियो काफी इंट्रस्टिंग होने वाली है काफी मज़ेदार होने वाली है तो वीडियो को पूरा एंट तक देखना मज़ा जाएगा आज मैं एक प्रो कंपनी का मैंने पहले भी प्रोड़ेक्ट रिव्यू कर रखाया और यूज भी कर रखाया तो आज मैंने फिर उसी कंपनी का दूसरा प्रोड़ेक्ट मंगवाया है और एमी जोन से मैंने उसको मंगवाया है और देखते हैं उस प्रोड़ेक्ट के बारे में मैं आपको पू यह है भाई एक्सेल आर एट स्पोर्ट नूटेशन का रिप गेन यह भाई बहुत ही ज्यादा पॉपुलर एक गेनर है बड़ इसका पॉपलर होने का दो रीजन है एक तो इसका प्राइस दूसरे इसमें प्रोटीन कंटेंट कंपनी इसमें क्लिम करते कि इसमें तीन टाइप के प्रोटीन कंटेंट डाले गया है प्रोटीन है वो तीन टाइप के डाले गया है तो यहां पर सीधा सीधा लिख रखा है जो प्रोटीन पहला डाला गया वह वह प्रोटीन है और जो दूसरा डाला गया है वह मिल्क प्रोटीन है और तीसरा प्रोटीन डाला गया है वह सो टाइब के जो प्रोटीन है उसका ब्लैंड मिलता है देन बात करें इसके नुट्रिशन फैक्ट की तो हमको सौ ग्राम की एक सर्विंग मिलती है और एक पैकेट के अंदर हमको इसमें मैंशन नहीं की गया है और फैट है इसमें दो ग्राम बाकी समय बीटामिन्स है वो भी मिलते हैं इसके कुछ content है यह मैंने Amazon से मगवाया था और यह मुझे पढ़ाता है almost 500 रुपेगा और इसकी MRP है हुआ है 1100 रुपे अब बात करते हैं इसके टेस्ट की और कैसा यह इसका पीने में टेस्ट कैसा है और इसकी mixability कैसी है तो आप करेंगे इसको open और टेस्ट करके मैं बता हूँगा आपको लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए तो पहले मैं टेस्ट करूँगा उसके बाद में बता हूँगा पहले इसको खोल लेता है कि प्ति प्पेल गया कि कुश्बू बहुत मस्त है और इसके इंदर आप देख सकते हूँ चॉपलेट फ्लेवर मैंने ओडर गया था तो मेरे पास चॉपलेट फ्लेवर है और यह इसका चममच है जो कि 100 ग्राम का है यह देखिए तो टेस्ट करते हैं इसको कैसा है पीडियमे टेस्ट इसका और मिक्स बेलेटी देखते हैं पूरा मिक्स होता है नहीं होता मैंने और लेड़ी से कर वागेरा सब खूल के रख रखाया है ताकि टाइम ना लगे नहीं लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए तो पानी अभी मैंने इसमें डाल दिया है और अब करेंगे इसको मिक्स तो भाई लोगों देख सकते हूं मिक्स पूरी तरीके से हो सकता है हो गया है सौरी और इसमें कहीं भी लंस वगयर तो मेरे को दिखनी रहा है पाके पीके में टेश्ट करके बादेश्ट करके बादेश्ट अब देश्ट के बाद करो तो टेश्ट ना जाधा अच्छा है ना जाधा बुरा है यदि आपको टेश्ट ही चाहिए तो भाई मैं तो रिक्रमेंट नहीं करूंगा कि आप इसको खरीदो ने अच्छा नहीं है और मीठा बहुत है बहुत ज्यादा मीठा है तो भाई यह रख दिया मैंने साइड मैं मैं इसको बाद में पी लूँगा पहले में पूरा बता दिता हूं तो भाई इसे देखो यहां से आप इसको स्कीन कर सकते हो यह ओरिजिनल है या नहीं है फेक है इस सब चीज़ के बारे में इसको स्कीन करके आप पता लगा सकते हो मैंने इसका जो पहला प्रोडेक्ट था एक्सल आर एट स्पोर्ट नूटेशन का वो मैंने इसका पहले वाला जो प्रोडेक्ट था वो मैंने एक प्रोटीन यूज किया था प्रोटीन कॉंसेंट्रेट फ्लेवर्ड चॉक्लेट फ्लेवर्ड वो मेरे को काफी अच्छा अप्रोटेंटमट है जो प्रोटेन हमको मिलता है कितने गिराम सौग्राम में 12 ग्राम और जुसफ होका से मवरेव प्रोटेंट शोया प्रोटेंट मिल्क अब है तो मुझे यह विल्कुल टेस्ट नहीं आया पर बाकि आप देख सकते हो आप इसको मंगवा सकते हो Amazon पर आसानी से मिल जाएगा साड़े 500 रुपे में तो भाई क्या ही बोलू पैकिंग बहुत सही है ठीक है यूज करूँगा अब देखूँगा भाई से कितना फरक पड़ता है strength और muscle growth पर और बाद में इसका पूरा review और मैं आपको provide करा दूँगा अभी तो यही है आप इसको order कर सकते हो Amazon flip card पर चाओ हो तो और नहीं चाओ तो मत करना बाकि आप एक काम जरूर कर सकते हो वो यह है कि आप मेरा जो channel है उसको subscribe जरूर करो और इस पे मैं आसी ही वीडियो बनाता रहता हूं protein और sports nutrition के बारे में बताता रहता हूं मैं वही protein और वही product का review करता हूं जो मैं खुद यूज करता हूं कोई brand भाई पैसा नहीं देती आपन को मैं वही चीज आपको बताता हूं जो मैंने खुद नहीं यूज करी है अब यह पूरा खाऊंगा पूरा पी हूंगा उसके बाद मैं फिर और बताऊंगा मैं आपको तो प्लीज मेरे चैनल को subscribe करना अपने दोस्तों में share करना यदि आप यह लेना चाहरे हो या अपना कोई दोस्त लेना चाहरा है तो उसको भी यह भाई करना चाहरा है